What's up everyone, welcome back to the channel आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा important होने वाला है और ये वीडियो खास इसलिए है क्योंकि ये September attempt वाले बच्चों के भी काम आने वाला है क्योंकि उनका accounts का exam हो गया, अब law का paper है और जो बच्चे मेरे साथ साथ January के लिए law की तयारी कर रहे हैं उनके तो बहुत ही ज़्यादा काम आएगा क्योंकि अब हमें दो acts हम कर चुके हैं एकोशेबल इंस्टूमेंट आक्ट, Companies Act ये हमने complete कर लिए अब हमें writing practice कर लिए है तो सबसे बड़ा सवाल आता है कि सर बच्चे law में fail क्यों होते हैं सब करने के बावजूद भी fail हो जाते हैं कारण क्या है बेस्ट आंसर्स लिखने नहीं आते तो सर, what are the ways या how to write best answers in law सारी चीजे इस वीडियो में cover करेंगे सब्टेंबर वाले बच्चे भी follow करना जैनवरी वाले भी करेंगे और law exam को फॉड़ेंगे चली जली से, let's begin अब बच्चो जो हमारे जैनवरी अटेंट वाले बच्चे हैं सबसे पहले मैं उनको बता दू कि हमारा अगले हफते का target क्या रहने वाला है क्योंकि इस week में हम लोगों ने complete कर लिया है Negotiable Instrument Act तो देखो बच्चो सबसे पहले तो हमारा Companies Act खतम हो गया हमारा Negotiable Instrument Act खतम हो गया अगला मैं आपको कराने जा रहा हूँ Partnership Act आप देखो बच्चो मोटा मोटा मान के चलना कि लगभग 20 नंबर के आसपास का ये लगभग 10 नंबर के आसपास का ये अब वो 8 से 12 हो सकता है ये 18 से 22 हो सकता है हमारा अगले हफते में खतम हो जाएगा तो अगले हफते में हमारा टार्गेट रहने वाला है Partnership Act ये मैं आपको पूरा करा दूँगा सारा एक्ट समापत हो जाएगा तीन चैप्टर्स हैं तीनों एके क्लास में आपको मैं करा दूँगा ठीक है उसके साथ-साथ बच्चों हमारे पास राइटिंग प्रेक्टिस भी हम इस से changes कराने हैं, तो मैं कल team के साथ बैठ के Saturday को उसको sort करा दूँगा तो हमारा जो next week का target रहने वाला है, बच्चों, accounts में तो आपको जो मैंने targets दिये हैं, वैसे पढ़ना ही है law में मेरे साथ साथ ही करके चल रहे हो, तो इसके और इसके most important questions, writing practice करने वाले हैं, और ये act पूरा करेंगे तो काफी portion हमारा अगले हफते में समापत हो जाएगा अब बच्चों जो सबसे important चीज आती है, सर जो writing practice करेंगे उसमें answers लिखने कैसे हैं, अब जिन बच्चों का परसो exam है, हैना, उनके बास भी मौका कम हैं, उनको तो पूरी तैयारी although वो कर चुके हैं, जो हमारे September Attempt वाले बच्चे हैं, बट क्या-क्या चीजों को खास ध्यान रखना है answer लिखते वे, वो सब अब discuss करने वाले हैं, तो देखो बच्चों बड़ी चीज़े important रहने वाली है सबसे पहली चीज़ आती है बच्चों कि हमें कौन सी language में answers लिखने हैं क्या हम as it is module की language यूज़ करने वाले हैं क्या हमें अपनी language यूज़ कर सकते हैं सबसे बड़ा और सबसे important सवाल यह आता है कि sir क्या as it is लिखना पड़ेगा the answer is no, बिलकुल भी नहीं कौन और लिख भी कौन सकता है भाई कौन सा ऐसा बच्चा है जो as it is module उठा के चिपका देगा नहीं कर सकता कोई कर ही नहीं सकता तो language आपको क्या करनी हैं आपको language अपनी यूज़ करनी है बट सबसे important चीज़ जो है वो है module में से निकले हुए keywords यह बहुत important है बच्चो जैसे की बहुत important बीच-बीच में से आप शब्द यूज़ करा करो legal language यूज़ करा करो कि यह शब्द exactly module में से उठाया तो कई इस तरीके के words है जो आपको हर topic में मिलेंगे अब हमने बहुत सारी doctrine पढ़ी का मिलेंगे doctrine of indoor management पढ़ा और doctrine of ultra virus पढ़ा तो वहाँ पर ultimately वहाँ पर कुछ शब्द है keywords है जो आप as it is use करो Negotiable Instrument Act में कई जगा पर BOE के लिए, promissory note के लिए, check के लिए कई जगा पर अलग-अलग languages use हुई हैं तो वहाँ से आप अपनी language पर answer frame कर सकते हो बट वो keywords उठाना बहुत important है और वो keywords आपको का करने है underline भी करने है अगर underline नहीं करोगे तो दिक्कत हो जाएगी तो आपको keywords underline भी करने है, ठीक है उसके बाद सर, sections कौन-कौन से कहा कहा कैसे कैसे लिखने है बचोद देखो, दो चीजे होती है या तो मुझे section याद है या मुझे section याद नहीं है है ना अब section अगर मुझे याद है तो आप उसको लिख दू अगर आपको section याद नहीं है तो कोई जुरत नहीं है बचो रिस्क लेने की गलत section मत लिखके आना Please It's better to not write section than to write the wrong section Please, understand अगर आप गलत section लिखके होगे नमबर कड़ जाएंगे भाई Section तभी लिखना जब section याद हो जो हमारे January वाले बच्चे हैं जिनका attempt है मैं उनको पूरे sections की important sections के list प्रोवाइड करूँगा सले बस पूरा होने के बाद revision है one shots है multiple चीज़े हैं सारी जीज़े प्रोवाइड करूँगा important sections के list दूँगा companies act के ये section याद कर लो negotiable के ये याद कर लो contract के ये याद कर लो sale of good acts के ये याद कर लो partnership के हर act के sections प्रोवाइड करूँगा तो मोग अभी stress free मेरे साथ साथ पढ़ते चलो जो बच्चे September वाले हैं वो already sections याद कर चुके होंगे नहीं करें तो main main sections जो है आप जिससे भी जहां से भी पढ़े हो उन्होंने आपको बताए होंगे कि ये ये main main sections है वो आप ज़रूर याद कर के चलना बच्चो ठीक है तो sections देखो sections अगर आप लिखते हो तो आपकी copy दूसरी copy से ज़्यादा better बनती है क्योंकि कम बच्चे हैं जो sections लिखते हैं ज़्यादा बच्चे sections नहीं लिखते काफी selective बच्चे होते हैं जो sections लिखते हैं और आपको लिखने हैं लेकिन अगर आप शौर हो, अगर आप थोड़ा सा भी doubtful होना तो मत लिखना, ओके, ठीक है, sections हो गया, keywords का मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, keywords उसकरो, module में से important words उठाओ, और उन words को उसकरो, थोड़ा सा professional language उसकरो, थोड़ा सा professional language उसकर ना, है ना, एक तो हो गई, normal English, आपको उसके अंदर legal words add करने हैं, ताकि वो थोड़ा सा professional answer लगे, ऐसा ना लगे कि बच्चा कोई 12th का bet के answer लगना चाहिए, लगना चाहिए कि हाँ वाई CA students है, थोड़ा सा law को समझते हैं, लोग की भाशा में आ चुके हैं, लीगल language को पकड़ करने लगे हैं, अच्छे तरीके से आ गए हैं, तो थोड़ा सा key words use करना, उनको underline करना, professional लगना चाहिए आपका answer, ठीक है, अब आपका answer framing का क्या pattern रहना चाहिए बच्चो, answer framing कैसे करनी हैं, किस तरीके से सर, जब case based questions आएगा, तो क्या करना है, तो देखो बच्चो, जब भी आपका case based questions आएगा, although January वालोगों मैं practice भी करा हूँआ, बट फिर भी मैं बता दू, कैसे लिखना है, कि आपका हर नया question नए page से शुरू होना चाहिए, यह अपने mind में रखना है, ठीक है, for example, तुमारा एक question यह page है आपके, और डेड़ पेज में खतम हो गया, let's suppose यहाँ से आपने लिखा, पहली चीज, दूसरी चीज, तीसरी चीज, अब यह खाली बढ़ा है, तो यहाँ आपे answer number 2 शुरू नहीं करना, please, हर answer number नए page से शुरू होना चाहिए, यह चीज दिमाग में रखना बचो, presentation neat and clean, every new answer on new page, provisions अच्छे तरीके से mark करके, important words अच्छे तरीके से mark करके, professional language में लिखके चलना है, ठीक है, अब देखो, मैंने क्या बोला, suppose करो की चाहर नंबर का question आया, 4 mark का question आया, ठीक है, अब आप किस तरीके से लिखने वाले हो, सबसे पहले, facts of the case, जो भी question है, उसमें क्या चीजे बोली गई है, आदे page पे तुमने अच्छे तरीके से facts लिखती है, अब line मत खिचना, ठीक है, अब हो सकता है, वो 20% पर आजा है, 25% पर आजा है, 30% पर आजा है, मैं तुम्हें समझा रहा हूँ, पहले fact of the case लिखने है, fact of the case के बाद, फिर आपको provision लिखने है, ठीक है, मतलब कि किस particular law से ये चीज आई है, यहाँ पे आपको section brief करना है, as per section this of this act, ठीक है, ना, provision mention करना है, तो पहले तो facts of the case हो गया, कि case law, यह actual में यह बताता है, कि आपको कितना question समझा, आपकी understandability कैसी है, आपने समझे या नहीं समझे, तो facts of the case हो गया, फिर provisions mention करने है, as per this section of this act, ठीक है, as per section 3 of the Indian Partnership Act, तो आपने इस तरह किसे define करा, provision लिखा, यहाँ पर provision mention करा, कि उसमें क्या है, और फिर आप conclude करो, conclusion, conclusion में आप इन दोनों को combine करके, अपना answer frame करोगे, कि इसके facts यह है, इसमें यह section applicable होता है, और यह इसका सही तरीका है, यह होना चाहिए, right, this is how you frame your law answer, यह basic business studies का, economics का answer नहीं है भाई, बहार आना है हमें 12th से, professional तरीके से लिखना है, answer लिखना सीखे, कैसे लिखना है, सबसे बहले facts of the case, क्या है, फिर provision कौन सा लग रहा है, और फिर conclusion क्या है, मैं कैसे conclude कर रहा हूँ, मेरी तरफ से क्या चीज़े होनी चाहिए, जितने जितने important pointers हैं, वो सारे आपको लिखते चलने हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है, अगर इस particular pattern में, आप answer नहीं लिखोगे, तो गड़बड हो जाएगी बच्चो, इस बात का ध्यान रहे, तो every answer of yours, should be divided into three parts, सही है, facts of the case, provision, और conclusion, कि आप क्या conclude कर रहे हो, आप क्या समझे, आप के इस आप से ये चीज़ होनी चाहिए, ठीक है, conclude ऐसे करो, कि तुम लोग ही judge हो, जो फैसला सुना रहे हो, तो judge बनके यहाँ पर फैसला सुना देना, समझ गए, clear हो गया, चालो, इसके बाद बच्चो जो सबसे important आता है, कि length कितनी रखनी है, सरा answers की, मेरे answer की length कितनी होनी चाहिए, देखो बच्चो ये depend करता है, कि question किस topic से आया है, ये depend करता है, देखो बहुत सारे ऐसे topic है, जो आपके 4 number में आ सकते हैं, लेकिन वो आपके 2 page में आ जाएंगे, बहुत सारे ऐसे हैं, जो 4 number में ही, शायद आपके 1.5 pages में आ जाएं, बहुत सारे ऐसे हैं, जो आपको 4 number में, 1 page में ही आ जाएं, लेकिन तुमें ये ध्यान रखना है, तुमें over extend नहीं करना answer को, इस चीज़ का ध्यान रखना, बहुत ज़ादा खीचने की जूरत नहीं है, आप लिखो precise answer, to the point answer, checker को भी जाए दिख करनी होनी चाहिए, वो जब आपका copy check कर रहा हो, तो उसको दिखना चाहिए, कि भाई, ICI ने बोला, कि ये fact of the case बच्चे ने लिखा है, done, ये provision होना चाहिए, लिखा है, done, section mention करा है क्या, done, conclusion में इसने relate करके, क्या सारी conditions लिख दी, जो चाहिए थी, done, रहना precise ही है, खीचो मजच चीजों को, precise रहो, to the point answer लिखो, accurate answer लिखो, सारे provisions mention करो, बढ़िया पूरे number मिल जाएंगे बच्चों, ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखना, कि length को आपको बहुत जादा खीचने की जुरत नहीं है, length depend करता है कि topic क्या है, किस topic से सवाल उठके आया है, कई-कई topics में बहुत सारे points आपको लिखने बढ़ेंगे, कई-कई topics में दो-तीन points में काम हो जाएगा, तो depend करता है कि आप कैसे लिख लिख रहो, right, तो ने बताया कि अच्छा हुआ, जिनका अच्छा नहीं भी हुआ, let it be time waste करने की जुरूद नहीं है, अगले की तयारी करो, law की तयारी करो, ठीक है, फिर अभी और भी exams आपको देने हैं, तो बढ़िया तरीके से बच्चो, I hope, जो बच्चे first time January में देने वाले हैं, उनको काफी clarity आई होगी, काफी चीज़े पता चली होगी, कि answers कैसे frame करते हैं, इसका screenshot लेना है, ले लो, इसके साथ-साथ ये सबसे important चीज़ है, जब हमारे पास case-based questions आएंगे, तो पता होना चाहिए, practice में आपको करा दूँगा, और जो बच्चे January में में साथ-साथ तयारी कर रहे हैं, तुम्हें मैं पहले भी कह चुँँँ, तुम लोग बिल्कुल stress-free रहो, सिर्फ कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, वो क्या है, learning साथ-साथ करते चलना बच्चो, आपको साथ-साथ learning करनी है, learning कैसे होगी, लिखो, लिखते चलो, रोज लिखा करो basis, daily basis पे लिखा करो, अच्छे तरीके से, ठीक है, उसके साथ-साथ revision, अब जैसे कल Saturday है, तो तुम्हें मैं homework दे रहा हूँ, दोनों acts revise करना, हमने दो acts कवर करें न, module के last में, conclusion में, सारे की सारी चीज़ें दीवी हैं, दिया है ना conclusion बिल्कुल last में, module में, वो conclusion अच्छे तरीके से, दो-दो-तीन-तीन बार पढ़ो, देखो सारी चीज़ें याद आ रही हैं, जो नहीं याद आ रही हैं, उसके वीडियो चला के दुबारा देखो, तो बढ़िया तरीके से learning, लिखित practice करनी है, revision करना है, और proper answer framing, वो मैं आपको सिखाई रहा हूँ, आज मैंने आपको tips दे दी, अब आपको practice करा दूँगा, और बढ़िया तुम लोग done, सर, module के पीछे बहुत सारे MCQs दी हैं, हमें क्या वो भी करने हैं, हाँ बेटा, MCQ आपकी knowledge के लिए है, exam में तो नहीं आते, लेगिन आपको बढ़िया तरीके से, अपनी knowledge चेक करने के लिए कर लेने हैं, ठीक है, चौला वाई, बहुत बढ़िया हो गया, इस हफ़ते का कारेकराम हमारा समाथ है, next week में मिलने वाले हैं, right, वही Monday, Tuesday, Thursday, Friday को मिलेंगे, या फिर Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday मैं तुम्हें बता दूँगा जैसे भी होगा, तो हम लोग अगले हफ़ते, एक नया एक्ट पूरा करेंगे और राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, ठाइक यू सो वेरी मच एवरीवन फो जॉइनिंगे, आम गोना सी यू आल सुपर सून, तिल देन सीया, टेक केर, बबबाई, कीप ग्रोइग, कीप ग्लोइग, कीप स्वाइलिंग,